Hello everyone, welcome to Kitchen Tips. आज हम लोग समर और होली स्पेशल lassi बनाने वाले हैं। आज जो lassi हम लोग बनाने वाले हैं इसे salty lassi या फिर salted lassi भी बोलते हैं। जिनको मीठी lassi पसंद नहीं, वो लोगों को ये lassi बहुत पसंद आएगी। चलो तो बनाना शुरू करते हैं। lassi बनाने के लिए हम लोगों ने लिया है घर का बना हुआ दही, थोड़ी सी फ्रेश क्रीम, काला नमक, जीरा पाउडर और ice cube. Lassi बनाने के लिए सबसे पहले हम लोग एक मिक्सी जार लेंगे। हम लोग एक ग्लास lassi बनाने वाले हैं, जिसके लिए हम लोगों ने एक छोटी चम्मच से थोड़ा सा जीरा पाउडर लिया है और टेस्ट के हिसाब से हम लोग इसमें काला नमक ऐड करेंगे। अब इसमें हम लोग ice cube डालेंगे। चलो अब इन सबको हम लोग पीस लेते हैं। salty lassi बनाने के लिए इसकी ये खासियत है कि आप चाहे तो खट्टा या फिर मीठा कोई भी दही यूज़ कर सकते हो। मैंने होममेड खट्टा दही लिया है। मिक्सी जार में लगभग एक कप हम लोगों ने दही डाला है और उसी के साथ दो टेबलस्पून हम लोगों ने दूध की मलाई डाली है। दूध की मलाई डालने से lassi गाढ़ी बनती है। चलो अब इसे पीस लेते हैं। चलो अब ये lassi को चेक कर लेते हैं। देखिए ये कितनी बढ़िया गाढ़ी बन चुकी है। अगर आपको बहुत ज़्यादा गाढ़ी lassi पसंद नहीं है तो आप इसमें मिल्क क्रीम अवॉइड कर सकते हैं और उसकी जगह पे चिल्ड वाटर ऐड कर सकते हैं। चलो lassi को हम लोग एक ग्लास में सर्व करते हैं। उसी के साथ हम लोग इसे गार्निश करते हैं थोड़े से चाट मसाले के साथ। अगर आप खट्टा दही यूज़ कर रहे हो और आपका दही बहुत ज़्यादा खट्टा है तो इसमें काला नमक थोड़ा सा ज़्यादा डालिए। salty lassi को और फ्लेवर देने के लिए आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा हरा धनिया या फिर पुदीना भी पीस सकते हैं। समर स्पेशल salty lassi पीने के लिए रेडी है। ऐसी और वीडियोस देखने के लिए चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए और साथ ही में बेल आइकन भी दबा लीजिए। Thank you for watching.